अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले ऐप।
Nath Krishna और गौरी की कहानी।
अब क्या हो गया है? तब तो माई के सामने बड़ी बड़ी डींगे हाँक रही थी कि माई आपको टेंशन मत लेना, हम सब संभाल लेंगे, दादी माँ को भी देख लेंगे। फिर अभी चूहिया जैसा मुंह क्यों लटक गया?
हिम्मत रखना तो माई ने ही सिखाया ना, फिर उसके बाद सैड भी नहीं हो सकते।
नहीं नहीं, जरूर हो सकते, क्यों नहीं सैड हो सकते? पर सैड होने में कुछ नहीं होता, पता है। अच्छा अब एक बात बताओ, अब जब माई नहीं है तो माई को याद कैसे करोगे बताओ, किससे बातें करोगे?
माई की याद आएगी तो हम उसको देखेंगे।
मेरा बच्चा।
जब तक हम खुद अपनी आंखों से नहीं देख लेते कि कृष्णा अपना घर छोड़कर हमेशा के लिए चली गई है, हमें यकीन नहीं होगा।
तुम यहां क्यों आए? तुम मुझे फंसा दोगे।
ये ये कौन है? शिव के ऊपर कभी भी कोई भी खतरा आ सकता है। हम छोटी से छोटी चीज को भी नजरअंदाज नहीं कर सकते।
एड्रेस तो यहीं का बताया था, शायद यही घर है।
इनको यहां से निकालने के लिए जो करना पड़ेगा करूंगा।
घर पे तो अंधेरा है, इसका मतलब चले गए। गुड।
ओ, ये लाइट कैसे चली गई? आजा बेटा इधर बैठ। हाँ देख के देख के देख। हाँ ला हमका फोन दे, हम कृष्णा को फोन करके पूछते हैं कि लाइट बिल जमा किया था कि नहीं।
अरे दादी माँ, इतनी छोटी बात के लिए माई को क्यों परेशान करना, हम कुछ करते हैं, रुकिए जरा।
कल तेरे पैसे मिल जाएंगे, लेकिन तब तक मुझे फोन मत करना।
पक्का ना साहब, मुझे पैसों की बहुत ज़रूरत है।
ये आवाज तो यहाँ से आ रही है।
याद तो हमें तुम्हारी आज भी बहुत आती है कृष्णा, और जब ऐसे बार त्योहार का मौका होता है ना, बहुत कमी खलती है तुम्हारी। सोचते रहते हैं काश आज तुम होती तो घर को ऐसे सजाती वैसे सजाती, कभी यहाँ दौड़ती कभी वहां दौड़ती।
गायब कैसे हो सकता है यहाँ से? यही यही किसी कमरे में होगा, शायद इसी कमरे में गया होगा। हाँ।
जीत, कितनी जल्दी तुम हमें भूल कर अपनी जिंदगी में आगे बढ़ गए, वो भी हमारी बहन के साथ, उस बहन के साथ जिसके रहते दुश्मन की कमी महसूस ना हो। कैसे जीत, कैसे
सर, आपके नाम पे अरेस्ट वारंट है।
ये एपिसोड देखिए यूट्यूब पर रात दस बजे।
रो क्यों रहे हो तुम?
कि जीत हमारे साथ, ऐसा कैसे?
क्या?
अरे यही कि उस्ताद जी कि हम इतने बड़े फैन हैं ना, दे सोचा नहीं था कभी उनको इतने करीब से देखेंगे। फैन है ना उनके बहुत बड़े। अच्छा अब चलते हैं।
इतने भी करीब से देखने की जरूरत नहीं है इन्हें, क्योंकि ये हक सिर्फ हमारा है, क्योंकि जीत की पत्नी हम हैं।
सॉरी सॉरी जी, सॉरी सॉरी, माफ करना उस्ताद जी, हम हम चलते हैं।
छह साल लगे हैं हमें जीत, हम दोनों के रिश्ते को इस मुकाम तक पहुंचाने में बहुत मेहनत की है हमने। अपने प्यार को मुकम्मल करने के लिए बहुत कुछ किया है और अब हम कृष्णा को हमारे बीच में नहीं आने देंगे।
संध्या बेटा, तुम्हारे घर की लाइट तो आ रही है, हमारे घर की लाइट पता नहीं कहाँ चली गई।
जी दादी, आपके घर
कहाँ चली गई दादी माँ? चल कर देखिए तो सही।
क्या दिखाएगी?
आइए दादी माँ आइए, ये देखिए।
वाह, तो कमाल हो गया,
ये सब तुमने किया गोपी?
हाँ।
बिल्कुल अपनी माँ की तरह अकल पाई है। जैसे वो अंधेरे में रोशनी ढूंढ लेती है, देखो इसने भी ढूंढ ली।
पर दादी, इन दियों के सहारे पूरी रात तो नहीं काट सकते ना।
हाँ पर करें का,
मेरे पास एक आइडिया है। गोपी आजा आजा आजा, चल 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 आजा।
क्या कर रहे हैं?
ये लाइट आ गई, लाइट आ गई, लाइट आ गई। ये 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 ये। वाह अंकल, आप तो जादूगर निकले, झट से लाइट ला दी।
जादूगर तो मैं हूं, लेकिन असली जादू पता है क्या है?
क्या?
यही कि जब भी तुम्हारे मकान मालिक तुम्हारे घर की लाइट काटेंगे तो उनकी घर की लाइट भी गुल हो जाएगी और फिर आएगा असली मजा।
ये ये ये।
जीता रहे बेटा। चल आओ।
इतने भी करीब से देखने की जरूरत नहीं है ना, क्योंकि ये हक सिर्फ हमारा है, क्योंकि जीत की पत्नी हम हैं।
मेरे पापा।
नहीं कृष्णा, जब तुम इतने साल जीत के बिना रह पाई तो फिर आज उसका हंसता खेलता परिवार देखकर तुम्हें बुरा क्यों लग रहा है? न, नहीं, हमें ये सब ख्याल अपने दिमाग में नहीं लाना है। यहाँ बस अपना काम करना है, अपनी ड्यूटी करनी है और और फिर अपनी गोपी के पास चले जाना है, बस। लेकिन वो गुलाबी कुर्ते वाला आदमी घर के ही किसी कमरे में गया था, पर किस कमरे में? वो गया कहाँ?
दूध वाले ने परेशान करके रखा हुआ है, कुछ तो करना पड़ेगा इसका।
वो, वो कुछ कुछ कहा आपने?
देख नहीं रहा है, फोन पे बात कर रहा हूँ। चलो हटो यहाँ से।
लगता है ये पैदा ही बदतमीज हुआ था। छोड़िए सब, वो वो आदमी कहाँ गया? कहाँ होगा? कैसे पता लगा है?
ये इनके घर की लाइट कैसे वापस आ गई? देखता हूं। तो तार वापस जोड़ दिया इन्होंने, जैसे मैं दोबारा काट ही नहीं सकता।
अरे ये बिजली कैसे चली गई?
और ये कैसे, मेरे घर की लाइट कैसे चली गई? अरे बाप रे,
ये लाइट आ गई, लाइट आ गई।
Thank you बेटा, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, वरना आज रात तो हमें अंधेरे और गर्मी में ही बितानी पड़ती।
दादी आखिर पड़ोसी पड़ोसी के काम आते हैं।
दादी अब बहुत रात हो गई है, हम लोग चलते हैं और आप लोग भी सो जाइए।
हाँ बेटा,
मैं अभी बहुत याद आ रही है। मैं आप कब वापस आओगे? मैं कब वापस आएंगी दादी माँ? हमें उनकी बहुत याद आ रही है।
मेरा बेटा आ जाएगी बेटा।
ओहो शिव, चलो बेबी अब सो जाओ, बहुत देर हो गई है, रोज से दो घंटे ऊपर हो गए, आप अभी तक नहीं सोए, सो जाओ।
दो घंटे हो क्या चार? मैं नहीं सोऊंगा तो नहीं सोऊंगा।
क्यों नहीं सोओगे शिव? आओ ना बेबी, आप बहुत अच्छे हो ना, आप अपनी मम्मा की सारी बातें मानते हो, हमारा प्यारा बेटा। चलो अच्छे से सो जाओ। अच्छा ठीक है, आपको नहीं सोना है ना, कोई बात नहीं, आपकी मम्मा को पता है कि आपको कैसे सुलाना है। आपको वो फुटबॉल बहुत पसंद है ना, वो बड़ी वाली सुंदर वाली, हमें पता है, हमने पहले भी आपको दी थी ना, तो कल हम आपको फिर से वो गिफ्ट करेंगे अगर आप अभी सो गए तो। हुँ?
नहीं, मुझे वो बॉल नहीं चाहिए। हमारे पास ऐसी चार पड़ी है। हम कब से बोल रहे हैं मुझे नहीं सोना तो नहीं सोना।
अब शिव <laughs> ये क्या? वैसे हमारा बेबी ना जिद्दी तो बहुत है और बदमाश भी, पर कोई बात नहीं, हम भी आपकी मम्मा हैं, हमें पता है आपसे कैसे काम करवाना है। वैसे हमारा जो फोन है उसमें वो एक लोरी है ना जो हर बार सुन के आप सो जाते हो। हम अभी अपना फोन लेकर आते हैं और अपने प्यारे से बंदर को सुलाते हैं। ओके, अभी आए। <laughs>
माई, हमें आपकी कितनी याद आ रही थी, बहुत ज्यादा, इतनी ज्यादा।
याद तो हमें भी आपकी बहुत आई, पर हमारा तो मन भी नहीं लगता आपके बिना। लेकिन क्या करें, आपकी माई को अपनी सच्चाई साबित करने के लिए यही करना पड़ेगा, हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है।
कृष्णा, तू अपनी ड्यूटी निभा बेटा, तेरे इस नन्हे शैतान को हम संभाल लेंगे और मौका मिला ना तो तुझसे मिलाने भी ले आया करेंगे। तेरी लोरी सुने बिना नींद जो नहीं आती इसे।
वो तो नहीं आती। माई, हमारे आने से आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना?
नहीं गोपी, बस थोड़े दिनों की बात और है, उसके बाद तो हम अपने घर वापस आ जाएंगे, आपके साथ रहेंगे। और आपको लोरी सुननी है ना? <laughs> हम अभी सुनाते हैं आपको लोरी। चलिए आइए, अब हमारी गोद में लेट जाइए।
ममता के मूरत पे ममता दिखा दे, पलक पे नैनन के आ। एह नयनवा में मीठा सपनवा बन के तू ही भर जा। माई का बही के जागल थाकल मन से निंदिया आ जा रे आ, निंदिया आ जा रे।
देखो अभी लो सो गया।
आचर ओढ़ावे जे ओह के ओढ़ा दे, नींद के चादर रे।
ये
सुन
कृष्णा की आवाज यहाँ कैसे?
अरे जीवा मोरी अतने दे आदर रे।
अभी अभी वो गाना तुम गा रहे थे ना?
गाना? को, कौन सा गाना? क्या, कैसा गाना?
गाना तुम ही गा रहे थे ना? तुम्हारे अलावा यहाँ और कोई नहीं है। वो लोरी हमने सुनी थी, वो लोरी तुम ही गा रहे थे, हम जानते हैं। आवाज बदल कर बोलो, वो तुम ही गा रहे थे ना? कृष्णा होना।